हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं The Lallantop. एक बार फिर शुरू हो गया है हमारा प्रोग्राम social list. सबसे पहले तो बात हमारे उस video की जो वायरल हो रहा है, वही dost ka mask chalta hai वाला video. अब तो मीडिया वाले उस video पर स्टोरीज वगैरह कर रहे हैं, क्लिप वायरल है। अव्वल तो एक बार फिर से वो video देख लिया जाए।
दो लाख अस्सी नहीं, छोड़ दिए।
आपके पास मास्क है? आप मास्क लगाइए सर, क्योंकि आप बोल रहे हैं तो थूक आ रहा है मेरे हाथ पे और यह बड़ा इन्फेक्शियस है।
दो लाख एक ठीक मिनट, दो लाख अस्सी हजार मतदाता है, जिसमें से जि, जिसमें से पचहत्तर हजार वोट भैया।
धीमे बोलिए, धीमे बोलिए। यार, यार तुम अपना मास्क लगा दिए उसको।
हाँ ठीक है, कोई बात नहीं है, दोस्त है हमारा।
फिर हमने सोचा आपको इसके पीछे की कहानी भी बता दी जाए। सिद्धांत जी आपको बताएंगे कहां का video है, क्या कैसे कब ये मोमेंट कैप्चर हो गया।
सिद्धांत हूँ मैं और The Lallantop का एक video बड़ा आजकल वायरल हो रहा है। वो video रक्सौल का है, पूर्वी चंपारण में पड़ता है, बिहार का पूर्वी चंपारण जो पुलिस ज़िला है। और उसमें हम बिहार कवरेज में गए हुए थे। वहाँ पे नेपाल लग जाता है, दो सौ मीटर बाद वहाँ से नेपाल का बॉर्डर है। तो अपन वहाँ पे शूट कर रहे थे, मैं और रूहानी, पब्लिक से जान रहे थे माहौल क्या है, कैसा है, चुनाव किधर जा रहा है, पब-, पब्लिक का मूड कैसा है। तो वहीं पे ये बंदा मिला, साहब गुस्से में थे। लोगों के अंदर होता है ना आक्रोश होता है, तो इनके अंदर थोड़ा सा आक्रोश था सरकार को लेके, अपने मौजूदा विधायक के टिकट कटने को लेके तमाम बातें। और साहब डेमोग्राफी समझा रहे थे कि इलाके में कितने वोट हैं, क्या वोट है, कैसे कैसे वोट हैं, ये चीज़ें बता रहे थे और काफ़ी चिल्ला के बोल रहे थे। तो कुछ लोगों की आदत होती है कि वो बोलते हैं तो उनके मुंह से थूक आती है और आपके ऊपर पड़ती है। कोरोना का समय चल रहा तो सेफ रहना ज़रूरी था। मैंने टोक दिया उनको कि साहब आप मास्क लगा लीजिए, काफ़ी ज़ोर से बोल रहे हैं और इन्फेक्शियस है, आप थूक रहे हैं। तो बोले मास्क नहीं है, घर पे भूल आए, लेकिन बात शुरू कर दिए। तो उनके पीछे उनका दोस्त खड़ा था, उसने जेब से मास्क निकाला और उसने चुपचाप पहना दिया उनको। ये एकदम सामने कैमरे पे हो रहा है। बोला अरे लो मास्क लगाओ करके ऐसे उसने पहना दिया। और फिर मैंने ध्यान दिया यार ये तो अपना मास्क पहना दिया। और यहाँ पे वो घटना के लिए मैंने बोला कि यार तुमको अपना, अपना मास्क पहना दिया तुम तो उसको। बोला हाँ हाँ मेरा दोस्त है, चलता है चलता है चलता है। तो मतलब फिर मैंने ट्वीट भी किया था कि यार ये देखकर मैंने और कोरोना ने साथ में माथा पीटा था। और, अ, मेरे जो प्रोडक्शन के साथी हैं हमारे वीडियो जर्नलिस्ट रूहानी, उन्होंने भी साथ में तीनों लोगों ने माथा पीटा था।
इसके बाद वही पुरानी बातें जो हर रोज होती हैं कि आज दिन भर सोशल मीडिया पर क्या-क्या चला, क्या है हमारा एजेंडा। Aatmanirbhar Bharat 3.0 के बीच एक्ट ऑफ गॉड और प्याज को याद करते हुए नजर आए लोग।
google photos ने कहा अब हम पुराने गूगल नहीं हैं जो लिबिर लिबिर करते थे, अब क्लाउड स्टोरेज को चाहिए फुल इज्जत। चुंगी वसूलते हाथी का वीडियो वायरल। जूता कांड पर जनता भड़की तो cardi b ने कहा भारी मिस्टेक हो गया, एकदम बलंडर हो गया। और पिक ऑफ द डे में बताएंगे उस सिंगर के बारे में जिसके गाने आप किसी भी कंडीशन में सुन सकते हैं, लेकिन उस सबसे पहले सोशल मीडिया के आज के दिन के मुख्य समाचार। पबजी कॉरपोरेशन ने ऐलान कर दिया है कि भारत के लिए वो नया गेम लाएगी और चीनी कंपनी से कोई पार्टनरशिप नहीं करेगी। और भी बहुत कुछ तामझाम बताया गया। कुल जमा पबजी मोबाइल गेम भारत में फिर खेला जा सकेगा। खिलाड़ियों में उत्साह का माहौल हो गया, मीम्स चल रहे हैं, ट्रेंड में ये टॉप ट्रेंड पर जा पहुंचा। ट्विटर पर मीमबाजी हुई, एफ ए यू जी वालों की दशा बताई गई, रोबोट के मीम्स से बताया गया कि मौत से जिंदा लौटने का अलग ही मजा है। एक्टर आसिफ बसरा की मौत की खबर आ जाई। शुरुआती खबरों में आत्महत्या की बात कही गई, पता लगा धर्मशाला में किराए के कमरे में रहते थे, वहीं ये सब हुआ। लोगों के लिए एक झटके जैसा था, रिएक्शन भी ऐसे ही आए, लोग समझ ही नहीं पा रहे थे कि ये सब कैसे हो गया। फैंस ने उन्हें श्रद्धांजलि दी और उनकी फिल्मों और उनके किरदारों को याद किया। एक ट्रेंड चलाया गया, वाई ओनली रसोड़ा। ब्लूटिक वाले ट्वीट करते नजर आ रहे थे। हमने खोजा तो पाया इस सब के पीछे है सब टीवी। सपनों का कोई जेंडर नहीं होता करके एक गाना सुना रहे थे। सवाल पूछे जा रहे थे कि रसोड़े में तुम ही क्यों थे। यशराज मुखाते जैसा एक युवा म्यूजिक कंपोज करते भी नजर आ रहा था। वहां से लगभग स्पष्ट था कि सोनी वाले स्टार वालों को टारगेट कर रहे थे। उनके सास बहू सीरियल्स और रसोड़ा पॉलिटिक्स पर सवाल उठाया जा रहा था। दिखाया गया कि लड़कियां और भी काम कर सकती हैं, कुछ भी बन सकती हैं। इसी बहाने काटेलाल एंड सन्स का इस सीरियल का प्रमोशन हुआ। लेकिन एक भली कोशिश ये नजर आई कि स्टीरियोटाइप्स तोड़ने की बात हुई। देखते हैं कि क्या स्टार वालों का कोई पलटवार इस पर आता है। अब बात करते हैं आज के दिन के बड़े ट्रेंड्स की। Aatma Nirbhar Bharat 3.0 की घोषणा हुई। जब क्रिस 3 आई थी तो लोगों के दिमाग में ये सवाल उठा था कि क्रिस 2 कब आई। ऐसे ही आज कुछ लोग सवाल पूछते मिले कि Aatma Nirbhar Bharat 2.0 कब आया। इसमें सरकार की गलती नहीं है, 12 अक्टूबर को उसकी घोषणा की गई थी, आपकी गलती है अगर आपने नहीं ध्यान दिया। आज सरकार के 12 ऐलान हुए, 2.65 लाख करोड़ रुपए के राहत पैकेज का ऐलान हुआ। हम प्रार्थना करेंगे इससे देश को उतनी ही राहत मिलेगी जितनी Aatma Nirbhar Bharat और Aatmanirbhar Bharat 2.0 से मिली थी। इस मौके पर वित्त मंत्री nirmala sitharaman के नाम के साथ एक्ट ऑफ गॉड भी ट्रेंड हुआ।
और वजह यह कि RBI ने जीडीपी घटने को लेकर आगाह किया है और कहा है कि देश पहली बार इतनी मंदी के दौर में घिरा है। जीडीपी और मंदी बोलते ही मुझे लगने लगा कि मैं वाणिज्य वाला कोई बुलेटिन कर रहा हूं, सिद्धांत जी मुझे अर्थात में भी बुला सकते हैं। खैर, सटायर में मंदी को एक्ट ऑफ गॉड कहा गया और बोला गया कि तो क्या भाजपा पीएम मोदी को गॉड मानती है, क्योंकि ये एक्ट ऑफ गॉड भी उन्हीं का बताया गया। ऐसी बातें हुई, थाली बजाओ दिया जलाओ जैसी बातें भी कही गई। फाइनेंस मिनिस्टर चेंज करने का प्रोसेस भी मीम्स के सहारे पूछा गया। ट्रोल्स का शिकार सिर्फ RBI की बात नहीं हुई, Aatmanirbhar Bharat 3.0 वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस पर भी मीम चले। हिंदी दर्शकों ने अनुराग ठाकुर को याद किया। Thank God किसी ने ये नहीं लिखा कि अंग्रेजी के मारों को हिंदी में समझाओ सारों को। nirmala sitharaman की तस्वीरें लगाकर प्याज के दामों को याद किया गया। ट्रेडर्स के हवाले से भी कई मीम आज नजर आए। अगली खबर में चलने के पहले आपको बताते हैं, दिखाते हैं एक video. पहले पटरी उखाड़ी, अब मरम्मत का video वायरल हो रहा है। राजस्थान का video है। गुर्जर आरक्षण आंदोलन खत्म होने के बाद ये लोग क्या कर रहे हैं कि उखाड़ी हुई पटरियों की मरम्मत कर रहे हैं। कुछ लोग इनकी बड़ी तारीफ भी कर रहे हैं। Video देखिए। थमो, वो ट्रेन की पटरियां हैं, बल्ब नहीं कि घुमाकर लगा दिया। कायदे से ना लगे तो हजारों की जान का खतरा अलग। और इसमें कोई भलमनसाहत नहीं है कि आप पहले ट्रेन की पटरी उखाड़ें और फिर उसको खुद ही लगा दें। ये एकदम वही लॉजिक है कि बच्चे को पीट दें और कहें हमने ही तो पैदा किया था, क्यों नहीं पीट सकते, हमने ही तो रेल की पटरी। छोड़ो ना, क्या ही कहना। इस रंग बदलती दुनिया में गूगल ने भी रंग बदल लिया है। अगले साल से आप google photos पर फ्री में unlimited high quality photos backup नहीं ले सकेंगे। जीमेल वाला वो जो पंद्रह जीबी खत्म होते ही वो पैसा मांगने लगेंगे। इन शॉर्ट हम सबके साथ गुच्ची हो गई है। फोन गुम जाते हैं, हार्ड डिस्क प्राचीन काल की हो गई है और गूगल ने हाथ खड़े कर दिए हैं। अब आप जानो, आपका काम जाने। समय आ गया है कि अपनी बेस्ट फोटोज को हम फिर से वही जैसे बचपन में करते थे, फोटो एल्बम में छपवा कर लगवाते थे, वही लगवाएं। गूगल ने चंद पैसों के लिए दोस्ती में जो घपला किया, अब उस पर जनता भड़की हुई है। कहा गया अब देखो जल्द ही ये क्रोम पर सर्च की लिमिट लगाएंगे और उसका पैसा भी लेंगे। अक्षय कुमार का बहुचर्चित बहु यूज्ड मीम पैसा लाया भी इस मौके पर दिखा। एक यूजर ने लिखा कि हमको पता था कि ये होगा, चलो कोई बात नहीं, अमेजॉन पर हार्ड डिस्क कार्ट में ऐड करते हैं। किसी ने तो इसको most heart breaking thing in 2020 तक बताया। बाकी गूगल वालों हम यही कहेंगे कि कुछ देख समझ लो, मतलब बेटर लक नेक्स्ट टाइम करके तुम्हारा पेट नहीं भर रहा था क्या।
सोशल मीडिया पर चुंगी वसूलते एक हाथी का वीडियो शेयर किया गया। बेसिकली वीडियो श्रीलंका का है। शेयर किया आईएफएस परवीन कासवान ने। साथ में बताया कि इसलिए लोगों को समझाया जाता है कि जंगली जानवरों को कुछ भी खाने को ना दें, ये बुरी और खतरनाक आदत है, साथ ही इससे उनका कोई खास भला भी नहीं होता है। लेकिन कुछ लोग मानवता वाले तर्क के बेसन में लपेटकर मुद्दे का पकौड़ा तलते रहे। उनके हिसाब से ये हाथी बेचारा है, कहाँ जाएगा वगैरह वगैरह सवाल सोचने लायक है। एक यूजर ने लिखा कि असल लुटेरा ये हाथी नहीं है बल्कि इंसान है। हमने इन जानवरों से इनके जंगल लूट लिए, इस वजह से आज इनकी ये हालत हो गई है। तो दूसरे सज्जन ने लिखा कि क्या जानवरों का हक फलों और सब्जियों पर नहीं है? किसी को फिक्र थी ड्राइवर की, क्योंकि उसका सिर वीडियो में हाथी की सूंड से दबा हुआ दिखाई दे रहा था। हालांकि किसी को इस वन अधिकारी का पॉइंट समझ नहीं आया कि ट्रक ड्राइवर ने पहले हाथी की तरफ केला ही उछाला था और उसके बाद हाथी को अंदेशा हुआ कि ट्रक में केला है। ड्राइवर को ऐसा नहीं करना चाहिए था। कॉमन सेंस की बात है कि आप आ बैल मुझे मार नहीं कहते तो आ हाथी मुझसे भिड़ क्यों ही करेंगे। रैपर और एक्ट्रेस cardi b ने माफी मांग ली है। काहे बात पर? जूते का ऐड कर रही थी, एक फुटवेयर मैगजीन के लिए फोटोशूट कराया था, उसमें दुर्गा मैया जैसे दस हाथ दिख रहे थे और हाथ में उनने जूता पकड़ रखा था। जनता भड़क गई, बोली हम यहाँ मंदिर जाते हैं तो चप्पल बाहर उतार कर जाते हैं, ये तो सरासर अपमान है। cardi b को भी खूब सुनाई गई बातें। अब माफी मांगी है उनने, भारी मिस्टेक हो गया, एकदम बलंडर हो गया टाइप बातें कहते मिली। कहा कि हमको बताया गया था कि तुम एक देवी की तरह दिखाई जाओगी जो स्ट्रेंथ, फेमिनिनिटी, लिबरेशन की प्रतीक है। हमको आइडिया बड़ा डोप लगा इसलिए हमने कर लिया। आगे कहती मिली कि हमको अपनी रिसर्च कर लेनी थी, किसी का अपमान या ठेस नहीं पहुंचाना चाहते थे, गलती हो गई, आगे से नहीं होगी वगैरह वगैरह। चलो इनको कम से कम समझ तो आया कि इनसे गलती हो गई है। अब बारी है पिक ऑफ द डे की। पिक ऑफ द डे में क्या होता है हम रोज बताते हैं, आज नहीं बताते। आज आपको बताते हैं एक सिंगर के बारे में। कीर्तिदान गढ़वी इनका नाम है, भजन गायक हैं, पर सब प्रकार के गाने गाते हैं। भजन डायरा के वीडियो इनको खूब वायरल होते हैं, आपने देखे होंगे। गुजरात में ये बहुत फेमस है। हमने इनके बारे में जानबूझकर कोई बहुत रिसर्च नहीं की है, हमको पसंद है इनके प्रोग्राम और ये जो लाइव गाने गाते हैं और उसमें भी जो बॉलीवुड के गाने गाते हैं। इलेक्शन यात्रा में हम लोग पूरे रास्ते इनके गाने सुनते रहते थे गाड़ियों में। एकदम अलग ही लेवल का फील है, बहुत रॉ मामला है। कभी गाने के लिरिक्स बदल देते हैं, कभी एक्स्ट्रा नुक्ता लगा देते हैं, तो कहीं फिल्मी गाने को भजन की टोन में गा देते हैं, आनंद आ जाता है। तो इनका यूट्यूब चैनल आपको दिखा रहे हैं, इसके अतिरिक्त भी इनके गाने यूट्यूब पर हैं, सुनिए और बताइए आपको कैसे लगे। जिनने पहले से सुन रखा है वो तो कमेंट बॉक्स में क्या करेंगे मुझको पता है। बाकी आज के social list में इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी। तब तक आप अपना और अपने दोस्तों का ख्याल रखिए, अपना मास्क उनको मत पहनने दीजिए और ना उनका मास्क आप पहनिए। मैं चला, टाटा।